This Lallantop video is brought to you by Yakult. Yakult पाचन में सुधार और प्रतिरक्षा बढ़ाने में मदद करता है। प्रतिदिन याकुल्ट का सेवन करें।
ये जो सरकारें नियम बनाती हैं, अभी पॉलिसी लैक की बात हुई, जो चीज़ें विद्वान बताते हैं इतना रेशियो डालो, और इन्होंने जो उदाहरण दिया कि ज़मीन पर स्थिति कुछ और होती है, तो ये थ्योरी और प्रैक्टिकल के बीच का गैप क्या पाटा जा सकता है? क्योंकि आपने कह दिया कि साहब किसान को यूरिया नहीं डालनी चाहिए, किसान को ये दिख रहा है वो सीधी अर्थ अंक गणित देखता है कि हमने बटाई पे खेत लिया है, इतना पैसा देना है, कम से कम इतना प्रोड्यूस आए तब इतना होगा। कैसे करेंगे सर?
सौरभ भाई, दरअसल एक दिक्कत क्या है हम लोग के यहाँ कि जब कोई पॉलिसी अडॉप्टेशन होता है, उस पॉलिसी के साथ ये नहीं देखा जाता कि जिन लोगों के लिए पॉलिसी बनाई जा रही है उनका मेंटल स्टेटस क्या है, उनका सोशल फ्रेम फ्रेमवर्क क्या है, वो उस बात को अडॉप्ट करने के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड है कि नहीं। मैं आपको यहाँ दो उदाहरण देना चाहता हूँ। एक परिस्थिति बनी दस साल पहले और कहा गया कि साहब organic farming करिए, और आज नीड ऑफ द आवर है, इस देश के किसान की समृद्धि हो जाएगी, उसकी आय दुगनी हो जाएगी और आपको हर हालत में प्राकृतिक खेती करनी है। किसी ने कहा प्राकृतिक खेती, किसी ने कहा organic farming, किसी ने कोई नाम दिया, किसी ने जीरो बजट भी कह दिया एक भाई साहब ने तो, महापुरुष ने। लेकिन सवाल ये है कि जब आपने ये सब कहा तो आप जिस किसान को ये बात बता रहे हैं उस तक सिर्फ एक बात पहुंची सौरभ भाई, और वो ये कि एक गाय आपकी तीस एकड़ जमीन के लिए पर्याप्त है। वो जो जीरो फार्म की स्ट्रेटेजी आई थी, मिस्टर पालेकर, भारत सरकार ने सम्मानित किया है उन्हें। मेरा उनसे भी बहुत जबरदस्त विवाद हुआ था इसके ऊपर, वो Meerut यूनिवर्सिटी में आए थे। आप एक गाय से और गाय के गोबर से और गाय के पेशाब से ये काम करते हैं, या वैज्ञानिक बैठे हैं, मेरे गुरु हैं, मैं भी इसी कॉलेज से पढ़ के निकला हूँ। क्या भैंस का गोबर काम नहीं करेगा साहब? क्या भैंस का पेशाब काम नहीं करेगा? वो जो गाजियाबाद में ऑर्गेनिक संस्था बना हुआ है ना, national institute of organic research, सबसे पहले उसने डिकम्पोजर बनाया, वेस्ट डिकम्पोजर, जो आज पूसा वाले ढोंडा ढिंडोरा पीट रहे हैं, उससे पहले उन्होंने बनाया। वो नील गाय के गोबर से तैयार किया गया मिश्रण। Organic farming hundred percent scientific खेती है, वैज्ञानिक खेती है, क्योंकि प्रकृति को आपको काम पे लगाना है, प्रकृति से वो काम कराने हैं जो आप करते हैं। और इसको कैसे करेंगे उसका एक विज्ञान है। सिर्फ गाय का गोबर खेत में डालने से, गाय का पेशाब डालने से, एक जीव अमृत, एक घम अमृत से काम नहीं चलेगा। जो आपने कहा trichoderma, yes we need that, azotobacter, metarhizium, आप क्या कर रहे हो? आपने उस गांव के, उस दो बीघे के, पांच बीघे के किसान को ना तो विज्ञान बताया, ना आपने उसे ज्ञान दिया, भाई तू कैसे करेगा। आपने सिर्फ उसे बताया एक गाय बतेरी है, बस इसी से तेरी ऑर्गेनिक खेती होगी। और एक बड़ा मूर्खतापूर्ण तर्क सौरभ भाई हम सब सुनते हैं organic farming के बारे में। क्यों जी? पचास साल पहले हमारे सारे पुरखे, हमारे हम सब ऑर्गेनिक खेती ना कर रहे थे, जब भी तो हम ऑर्गेनिक खेती कर रहे थे, जब कहाँ केमिकल फर्टिलाइजर इस्तेमाल कर रहे थे, यूं ही कहे ना सारे। और इन भले आदमियों से ये पूछ लियो अगली बार जो तुम्हें ये ज्ञान दे कि पचास साल पहले ये देश भूखा मर रहा था, अमेरिका से आप अनाज मंगा रहे थे, आज 140 करोड़ का भूख भूखा पेट कैसे भरोगे अगर आप इस ऑर्गेनिक खेती पे जाओगे? थर्टी परसेंट का लॉस है सर, कैसे करेगा किसान पूरा? आपकी राजनीति को सूट करती होगी organic farming, मुझे नहीं करती है। मुझे आज जो सूट करता है वो विज्ञान का वो आधुनिक रूप करता है जो कहता है गुड agriculture प्रैक्टिस, जीएपी। शायद यहां किसी ने उसका नाम नहीं सुना होगा। पूरी दुनिया सौरभ आज उसे एक्नॉलेज कर रही है, good agriculture practice, organic farming बहुत पीछे छूट गया है। अगर एक पोषक, अगर एक तंदुरुस्त पेड़ नहीं होगा, उस तंदुरुस्त पेड़ से मिलने वाला आहार भी तंदुरुस्त नहीं हो सकता, उसमें जरूरी पोषक तत्व नहीं होंगे। इस समाज को बीमार कर रहे हैं आप ऑर्गेनिक के नाम पे। लगातार आपके सैंपल्स फेल हो रहे हैं, क्यों नहीं बताते आप इस देश को कि आपके देश से जो फल जा रहा है विदेशों में ऑर्गेनिक के नाम पे, वो जाके वहां पैरामीटर्स में फेल हो जाता है, इसलिए नहीं कि उसमें कोई पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड है, नहीं डाला किसान ने, लेकिन उस अनार में जितना आयरन चाहिए था नहीं मिला, क्योंकि आपने उस पेड़ को आयरन नहीं दिया, आपने उस पेड़ को वो जरूरी पोषक तत्व नहीं दिए जिससे वो एक बेहतर, एक अच्छा फल पैदा कर सके। पूरा नैरेटिव गाय और गाय के पेशाब में लाके ठोक दिया और कह दिया ऑर्गेनिक करो, किसान मरे तो मरे। किसान की लाश पे एक्सपेरिमेंट करेंगे आप लोग, क्या कर रहे हैं भाई? Meerut में एक संस्थान है सौरभ, में अगर आपको मौका लगे तो जाइएगा, Meerut में बहुत सारे कृषि अनुसंधान है। एक बायोटेक की लैब है यहाँ पर, पहले वो पंतनगर यूनिवर्सिटी का कैंपस था, अब वो पूरी यहीं पे लगी हुई है। पोटैटो रिसर्च के बराबर में आप सब लोग जो किसान है वो जानते हैं, वेद भाई भी जानते होंगे। वहाँ ट्राइकोडर्मा भी मिलता है, वहाँ अजेकोबैक्टर भी मिलता है, और वहाँ एक मिलता है सौरभ भाई का ट्राइको कार्ड, जो हमारी फसलों पे बोरर्स लगते हैं, कीड़े, कीट, उनके लिए उनका वो पैरासाइट है, उसके अंडे होते हैं एक स्ट्रिप के ऊपर लगे हुए, आप खेत में जगह जगह उन्हें स्टेपल कर देते हैं फसल में, वो अंडे निकलते हैं, उसमें से कीट जाते हैं और वो जो, जो कीड़ा होता है, जो स्टेम बोरर होता है, उसको खा जाता है। तीस साल से उस ऑर्गेनाइजेशन ने कोई दूसरा कीड़ा पैदा नहीं किया है, थर्टी इयर्स। उसमें मोदी और कांग्रेस और अटरम और सटरम सबके साल आ गए।
सबके। सवाल यह है कि आप किसान को दे क्या रहे हैं? मैं डेयरी चलाता हूं, अस्सी गायों की डेयरी है मेरी। I am struggling hard, क्योंकि किसी ने कह दिया ये जो काली सफेद गायें हैं ये तो सुअर का क्रॉस है, कोई कह देता है इसमें तो जहर है, कोई कह देता है इसका दूध ही खराब है। ए वन और ए टू की एक बहस चला दी। ऑस्ट्रेलिया में पेनलाइज किया गया उस कंपनी को जिसने A one and A two को के ऊपर मिस प्रोपेगेंडा करा पूरी तरह से।
सर थोड़ा डिटेल बताएंगे ये ए वन ए टू?
जो गाय का दूध होता है इसमें जो प्रोटीन होता है बीटा कैरोसिन, वो दो प्रकार का होता है, एक ए वन होता है, एक ए टू होता है। ये ज्ञान इस दुनिया को मिला जब एक डॉक्टर विलियम ने एक किताब लिखी डेविल इन द Milk 2014 में। किताब लिखी गई न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड के एक डेयरी farmer, डेयरी कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है दुनिया की, उसने वो किताब लिखवाई। और यूरोप में वो पेटेंट है A two A one, A two को पेटेंट कराया। और उन्होंने कहा कि इस डेयरी फार्म में जो गाय हैं ये ए टू Milk देती हैं और ए टू Milk बहुत अच्छा है, अगर आप ए टू Milk पियेंगे तो आपको कैंसर नहीं होगा, आपको स्ट्रोक्स नहीं होंगे, आपको हाई बीपी नहीं होगा। जितनी लाइफ स्टाइल डिजीज है वो सारी ए टू से जोड़ के और प्रोपागेंडा फैला दिया गया। आज अमेरिकन एफडीए, आज यूरोपियन एफडीए, आज सारी दुनिया की जो स्वास्थ्य संस्थाएं हैं वो कह चुकी हैं A one and A two से ह्यूमन बॉडी के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं आता। There is no negative impact on human person for A one and A two. अब आपने क्या कहा, हमारे यहां एक प्रोपागेंडा है देसी गाय के ऊपर। मैं भी चाहता हूं, मैं गोपालक हूं भाई, मुझे पता है मेरी साहिवाल कितनी खूबसूरत दिखती है, मुझे पता है हरियाणा नस्ल की गाय का कोई तोड़ नहीं है, उसका दूध पियोगे तो मजा आ जाएगा। लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि अगर मैं एक प्रोफेशनल डेयरी farmer हूं और मैं एक ऐसा आदमी हूं जो दूध आधारित व्यापार कर रहा है, तो 30 लीटर की गाय से भी मेरा डेयरी फार्म प्रॉफिट में नहीं है। 5 लीटर में तो दुनिया की कोई ताकत नहीं कि आप प्रॉफिट में आ जाओ। 30 लीटर से आप प्रॉफिटेबिलिटी नहीं ला पा रहे हैं, क्योंकि जो गायों का चारा है, जो उसके ऊपर खर्चा है, जो उसके ऊपर दाना है, आप उसका खर्चा नहीं निकाल सकते, प्रोडक्टिविटी है नहीं। आप कह रहे हो किसान से कि आप देसी गाय पालो। हमारे यहां इक्वेटर के आसपास जितने भी मुल्क हैं सौरभ, जो गर्म इलाके के मुल्क हैं, वहां पे जितने भी जीव हैं उन सबका दूध ए टू होता है। और भारत में जिसे ए टू दूध पीना है वो भैंस का दूध पियो, वो गाय का भूल के मत पी लेना, क्योंकि गाय चाहे तुम्हारे सामने साहिवाल भी खड़ी है, उसके अंदर जेनेटिक म्यूटेशन हो सकता है किसी एचएफ गाय का। क्या बहस चला रखी है आप लोगों ने? कोई कह रहा है सूर्य केतु नाड़ी है, मेरा दावा है जिंदगी भर गुलामी करूंगा अगर सूर्य केतु नाड़ी किसी गाय में, देसी गाय में आपने दिखा दी। लेट्स टॉक अबाउट साइंस. आप साइंस की बात नहीं करेंगे, आप करेंगे कल्पनाओं की बात, आप करेंगे उन चीजों की बात जो आप साबित नहीं कर सकते। सिर्फ आपका मन कहता है कि ये है तो आपने मान लिया।
मैं आपसे कह दूं सौरभ, ऐसे सिर मत खुजाना, कैंसर हो जाएगा, जिंदगी में हाथ नहीं लगाओगे। ये डर का व्यापार है और समाज को इस डर के व्यापार में ऐसा फंसा दिया है, चाहे वो राजनीति हो, चाहे खेती किसानी हो, चाहे खान पीन हो। ये समाज को खड़ा होके लड़ना पड़ेगा, भगत सिंह की तरह पूछने पड़ेंगे सवाल, जिन सवालों से आप लोग डरते हो उन सवालों को पूछना पड़ेगा, उनका जवाब लेना पड़ेगा। ए वन एंड ए टू पे जो आपसे पूछे उससे बहस करके पूछिए, साबित करिए। मैं पिछले तीस साल से ए टू Milk पीता हूं सौरभ, मेरे यहां कोई दूसरी नस्ल की गाय नहीं है और मैं आज पचास साल का हूं, ना मुझे हाई बीपी है, ना मुझे कोई हार्ट की बीमारी है। हाँ, समोसे पमोसे Meerut में अच्छे बनते हैं तो मोटा तो मैं हूं, तो, तो वो बात अलग है, लेकिन मेरे को कोई लाइफस्टाइल डिजीज नहीं है। मेरे फादर को एक बार हार्ट अटैक हुआ जब वो ए टू दूध पीते थे, भैंस का दूध। ये क्या आप लोगों ने ऐसा चीजें शुरू कर दी है, नेवर एंडिंग, एंड आप एजुकेट नहीं कर रहे। The worst part in this कि हम सोसाइटी को एजुकेट नहीं कर रहे। इक्वेटर के आसपास चाहे ऊंट है, बकरी है, गाय है, भैंस है, इक्वेटर जो गर्म एरिया के जितने भी मवेशी हैं उन सब का दूध ए टू है और ठंडे मुल्क के जितने मवेशी हैं उन सब का दूध ए वन है। ये एक सिंपल बायोलॉजिकल डिफरेंस है, ज्योग्राफिकल डिफरेंस है। हमने बड़ा आपने सुना होगा साहब, हमारी गिर गाय ब्राजील वाले ले गए, अस्सी लीटर दूध दे रही है। वो क्रॉस ब्रीड है, वो प्योर गिर नहीं है। लेकिन इसी Meerut में गोवंश अनुसंधान केंद्र जब एक नस्ल तैयार करता है फ्रीजवाल, तो हमारी सरकार के ही लोग कहते हैं, और मैं तो I was so disturb. अभी तीन नवंबर को उनके यहाँ कार्यक्रम था, उनका पैंतीसवां सालगिरह था, उन्होंने मुझे भी गलती से बुला रखा था वहां। उस एक बंदा जो डायरेक्टर रहा वो चीफ गेस्ट थे वहां पर, वो कह रहे हैं कि क्रॉस ब्रीड पे काम नहीं होना चाहिए, क्रॉस ब्रीड गलत है। पैंतीस साल का अनुसंधान आप गलत कह रहे हैं। ब्राजील की क्रॉस ब्रीड पे आपको गर्व हो रहा है और भारत में करन स्विस बन रही है, फ्रिजवाल बन रही है, या जो किसान अपने लेवल पर क्रॉस ब्रीड तैयार करके हाई प्रोडक्टिविटी एनिमल तैयार कर रहा है, तीस लीटर चालीस लीटर एनिमल। आज पंजाब का किसान पचास से लीटर के आसपास पहुंच गया है और उत्तर प्रदेश का किसान दस लीटर पे धक्के खा रहा है। क्या कर रहे हैं हम लोग? आपने एक शगुफा छोड़ दिया। और सौरभ, जब आप किसी को डरा देते हैं, अगर मेरे ग्राहक को यह डर बैठ गया कि मनीष भारती के यहां से जो दूध आता है वो ए वन दूध है, तो वो खरीदेगा नहीं, चाहे वो कितना ही प्योर क्यों ना हो, क्योंकि आपने उसे डरा दिया। तो आपने उस व्यवस्था को खत्म कर दिया। और कैसे कैसे हमें तोड़ तोड़ के खत्म किया जा रहा है। दो हज़ार सत्रह में एक गाय की कीमत तीन हजार रुपए लीटर थी, बीस लीटर की गाय जो है लगभग साठ हजार की बिकती थी। या किसानों के बच्चे बैठे होंगे, उनके पास गाय होंगी, आज बीस लीटर की गाय चालीस हजार की नहीं बिक रही है, ग्राहक नहीं है, क्योंकि आपने पूरा का पूरा जो सिस्टम है मवेशियों का, पेट बाजार का, खत्म कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया। आप गो संवर्धन करेंगे इसे। आज अगर यूपी की गौशालाओं में आप जाएंगे, अभी देवव्रत भाई ने कहा आप योगी जी से मिलके आए, जवाब योगी जी ने क्या दिया ये भी सुन लिया होगा आपने।
जानी के पास में गौशाला है उत्तर प्रदेश सरकार की, एक हजार से ज्यादा गाय मर चुकी हैं वहां। इधर उधर से लोगों से खेतों में से पकड़ पकड़ के वहां रजिस्टर पूरे किए जा रहे हैं। एक गाय के ऊपर जो बजट आता है, अगर किसी वेटनरी डॉक्टर से पूछ लिया आपने तो वह पांच से दस रुपए रोज का बजट है। क्या कर रहे हैं आप? हम गाय पालते हैं, हमें पता है कम से कम ढाई सौ से तीन सौ रुपए उसे जिंदा रखने की कॉस्ट है एक गाय को पर डे। और योगी जी कितना दे रहे हैं? हो रहा है, आंकड़ा चल रहा है, आंकड़े में सब हो रहा है। हम गो प्रेमी हैं, हमसे बड़ा गो प्रेमी नहीं है इस देश में। अगर सबसे बड़ा कोई गोवंश का प्यार करता है, उसे मान देता है, सम्मान देता है, तो वो इस देश का किसान देता है। और ये याद रखना, किसान ना हिंदू है ना मुसलमान है। हम देते हैं सम्मान, हम पालते हैं गाय को। आप क्या कह रहे हैं हमसे? हमें बर्बाद कर दिया सिस्टमैटिकली। हर सरकार की स्थिति, हर सरकार की नीति हम सेंटर में नहीं है, और यही हमारा संघर्ष है। यह संघर्ष किसी एक सरकार के खिलाफ नहीं है, हमें सेंटर में लेना पड़ेगा। जिस भी सरकार को आया है, अब बगैर हमसे पूछे आप नीति निर्धारण नहीं करेंगे। और तीन किसान की कृषि बिलों का जो विरोध है, इसकी पूरी आत्मा ही यह है कि मुझसे नहीं पूछा तो मुझे नहीं चाहिए, मुझसे नहीं पूछा तो ये कानून मुझे नहीं चाहिए। आप मुझसे पूछेंगे नहीं, आप मुझसे बात नहीं करेंगे, आप मेरी परिस्थितियों को नहीं समझेंगे, आप मेरी तकलीफ को नहीं जानेंगे और लाके थोप देंगे मेरे ऊपर। नहीं चाहिए।